मा चली अमरीका नेदी का नेचर बच्पन से ही शर्मिला था उन्हा ज्यादा लोग उसे बात करना पसंद करती और ना ही ज्यादा मिलना जुलना नेदी ये पैसे ले जरा और बजास चीनी तो ले आ नहीं मा मैं नहीं जाओंगी मुझे शर्म आती है आपे चले जाओना अरे पता नहीं क्या करेगी ये लड़की जीवन में कभी कुछ किया ही नहीं सिवाए पढ़ाए और घर के काम होके इसकी शादी भी आसपासी कहीं करवादो दूर जाकर इसका गुजारा कैसे होगा नेदी सुनती सबकी समझती भी लेकिन चुप करके रह जाती एक दिन पिता के दोस्त अपने परिवार के साथ नेदी के घर खाने पर आते हैं उनकी बेटी बहुते समार्ट होती है नेदी पेटा विणा के साथ बात करो देखो अंकल की बेटी भी आई है उनके साथ नेदी विणा के साथ वहीं बैठ जाती है चलना अंदर चलते हैं यहां कहां बड़े लोगों की बीच बैठे है नेधी मा की तरफ देखती है और अंदर चली जाती है वैसे मैंने न अपना चैनल खुला है तुम सब्सक्राइब करना उसमें मैं न ब्यूटी और फैशन की बात करती हूँ ये देखो इतने सारे लोगों के सामने तुम कैसे इतना बोल लेती हो मुझे तो बहुत शर्म आती है हारे शर्म कैसी खैर सीधी साधी सी नीधी उसकी शादी हो जाती है राकेश से राकेश एक स्मार्ट लड़का था उसे घूमना फिरना पसंद था लेकिन नीधी का शर्मिला व्यवार वो समझ जाता है हरे निधी, घर से बाहर क्यों नहीं निकलती, लोगों से मिला जुला करो, तबी तो पता चलेगा ना कि दुनिया कैसी है, क्या करना है पता करके, शादी से पहले पापा और अबापा, ठीक है ना, मुझे ज्यादा दुनियादारी में नहीं पढ़ना, निधी की जिंदगी ठ ने शहर में दो मकान भी ले लिए, तो नों की शादी, कुद का पता ही नहीं चला कैसे उड़ गया, हाँ, ये तो है, मैं खुश हूँ, जिम्मेदारियां आती रही, मैं निभाती रही, और क्या चाहिए, देखो, मैंने सोचा है कि अब हम लोग अमरीका जाकर रहेंगे, य आप तो जानते हैं ना कि मैं घर से बाहर ही कम निकलती हूँ, अर तो क्या हुआ, वहां भी घर में ही रहना है ना, मैं हूँ ना, नौकरी करूंगा, निधी मान जाती है, और पती की साथ अमरीका चली जाती है, बाह, तुम्हारी बहु को बच्चा होने वाला है, तो क्या तुम दो मेने के लिए यहां आ सकती हो, मुझे तुम्हारी बहुत जरुरत है, मैं टिकड फेज देता हूँ, हाँ, हाँ, ये तो बहुत खुशी की बात है, मेरा भी मन सबसे मिलने का कर रहा था पर, क्या मा पर, मैं आऊंगी कैसे, पापा से बात करती हूँ, देखो मा, प नीधी आने जाने में बड़ा खर्च हो जाएगा, उपर से मुझे यहां छुटी नहीं मिलेगी, बहुपर वक्त ऐसा है कि तुमको तो जाना ही पड़ेगा, मैं अकेले दुकान तक तो नहीं जा पाती, इतनी दोर भारत कैसे जाओंगी, मुझ से नहीं होगा, लेकिन सब क कहने पर नीधी को जाना ही पड़ता है, एरपोर्ट में घबराई नीधी एक मुसाफिर से कहती है, मैं ना भारत जारी हूँ, दिल्ली जाने वाली फ्लाइट, सब मिलकर नीधी के मदद करते हैं, और फाइनली नीधी भारत पहुच जाती है, जहां बेटा उन्हें घर ले जाता है, वा माजी, यहां तो मैं बोपाल तक नहीं जा पाती, आप अमरीका से आदी, बेट चलाकी तो आउरतों में होने ही चाहिए, यहां हम बुद्धों के बुद्धों रह के, निधी इतनी दूर और लंबा सफर करके ठक जाती है, उचुप जाती है, उचुप जाती ह निधी को बहु का व्यावार बहुत बुरा लगता है, जैसी भी थी, पिता और पती की हमेशा लाड ले रही थी निधी, निधी बेटी के तरफ दीखती है, मा वो काम वाली कोई मिल नहीं रही है न, मैं देखने की कोशिश तो कर रहा हूँ, जैसे ही मिल जाएगी, वो कोई मेरे बच्चे को अच्छे से नहीं संभालेगा, अब इनका भी खर्चा और नाकरानी का भी खर्चा, अरे ना जी ना, मैं नहीं संभाल सकती, निधी जैसे तैसे दो महीने रहकर वापस अमरिका चली जाती है, लेकिन वहाँ जाते ही, जैसे राकेश उसे देखता है, मैं नहीं चाहूंगी कभी भी भारत, आप मुझे हमेशा यहीं रखना अपने पास, राकेश पेटी को फोन करता है, तुम्हारी मा की जो दुर्दशा करके तुमने बेजाए ना, मुझे पता होता तो मैं अपनी बीवी को कभी तुम्हारे पास नहीं बेजता, पापा, अभी इतनी सीधी है के चुपचाब सैती रही, मुझे माफ करतीजे पिताजी, खेर, राकेश कहता भी क्या, प्यार दुलार के साथ अपने निदी को संभालने में लग जाता है, लेकिन कहते न, वक्त हमेशा एक सा नहीं रहता, अमरिका में ही राकेश की मृत्य हो जाती है और निदी अकेली रह जाती है, बड़ा बिटा कहता है, माँ भारत चलो न, हम लोग साथ रहेंगे, निदी को जैसे ही वो सब सीन्स याद आते हैं, वो परिशान हो जाती है, समझ में नहीं आता कि पती के बिना आप जीवन कैसे चलाएगी, मैंने सारा जीवन घर का काम किय घर देखा और जिन्दगी चलाई, लेकिन जिस घर में रही सबने प्यार दिया, मैं वहाँ नहीं जाना चाहती, तब ही राकिश जिस कंपनी में काम करता था उसका मालिक निदी के घर आता है, वो भी भारत ये ही होता है, निदी राकिश ने आपके बारे में बताया था, ज हम लोगों की कंपनी में आपके लिए नौकरी भी है, निदी पती के पैसे देखकर मन में तसली करती है, और नौकरी के लिए हाँ कर दीती है, अर पागले क्या मा, कैसे नौकरी करोगी, यह अमरीका है दिल्ली नहीं, मा तो तुम घर से निकल भी नहीं पाती थी, यहाँ कै मेरे पती, मेरे पिता मुझे खुश देखना चाते थे, वो लोग जब तक थे मुझे किसी चीज के लिए ना फोर्स किया ना कभी कमी होने थी, पर अब मुझे जीवन जीने के लिए घर से निकलना ही होगा, बेटा तुम तो अगली फ्लाइट से भारत लोट जाओ, मैं यहीं कुशूूूूूू।